तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी को अपने इस वीडियो में एक और सुप्रसिद्ध औषधि पौधे के बारे में बताने वाला हूँ। आप जो ये औषधि देख रहे हैं, ये छोटा सा कटीला छोटा सा पेड़ होता है, जिसको झाड़ बोल सकते हैं हम, और झाड़ियाँ जो होती हैं कटीली, उसी तरीक़ा से ये भी होता है। और आप इसकी पत्ते देखिए, इसके प्रत्येक पत्ते के साथ में एक कांटा होगा नुकीला लंबा वाला, इसलिए इस पौधे का नाम है बहेकल। और औषधियों पुस्तकें हैं जितनी, उनमें इसका बड़ा भारी महत्व महत्व दिया गया है। बहेकल का फल स्वाद में बहुत अच्छा लगता है खाने में, और ये रुचिकारक और पौष्टिक भी होता है। और इसके फल और पंचांग का प्रयोग और पत्तियों का औषधिकरण में किया जाता है। बहेकल के नाम से प्रसिद्ध है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि मैं जो वीडियो डालूं उसकी जानकारी आप तक पहुंच सके। बहेकल कफ और पित्त का नाश करने वाला, उपदंश और सुजाक को दूर करने वाला, रक्त विकार नाशक, दांत खाज खुजली को दूर करने वाला और पीलिया रोग को नष्ट करने वाला एक चमत्कारी औषधि पौधा है। ये धातु को बढ़ाता है और ये आँखों के लिए उपयोगी है। ये आपके शरीर में होने वाली दाह और तृष्णा का शमन करता है। यह औषधि पौधा दीपन, पाचन और व्रण का शोधक है। साथ ही साथ ये त्रिदोष नाशक और पित्त को दूर करने वाला चमत्कारी औषधि पौधा है। ये आपकी पाचन क्रिया को दुरुस्त करता है और लीवर में ये लाभकारी है। पाचन क्रिया जिसकी ठीक ना हो, वे इस बहेकल के चूर्ण के साथ सौंठ, अजवाइन और जीरे, थोड़ा सा काला नमक मिला करके अगर सुबह शाम सेवन करते हैं तो पाचन क्रिया आपकी दुरुस्त हो जाती है। कैंसर रोग में भी ये काफ़ी रामबाण साबित हुआ है। उसमें आप इस औषधि का थोड़ा थोड़ा स्वरस सेवन कर सकते हैं। पीलिया रोग में अगर चार पाँच दिन इस औषधि के पत्तों का स्वरस अगर रोगी को पिला देते हैं तो पीलिया और कामला जैसी बीमारी नष्ट हो जाती है। ये त्रिदोष का नाशक है, इसलिए ये सभी प्रकार की बीमारियों में काम आता है। इसका पत्तियों का स्वरस अगर थोड़ी शहद के साथ सेवन कराते हैं, काली मिर्च के चूर्ण डाल करके, तो फिर अस्थमा वाले रोगी जो हैं उनमें भी ये लाभकारी है। ये बहेकल, आप इसकी कोमल पत्तियां देख लीजिए, ये जो देखने में तो अति सुंदर लगती हैं और ये औषधि गुणों से भरपूर है। ये बहेकल काम में आता है बुखार के, जिनको बुखार ना उतर रहा हो वे इस बहेकल के छाल का क्वाथ बना करके सेवन कर सकते हैं। मित्रों, इसमें कांटे होते हैं, इसलिए ज़रा देख के ही इस औषधि को सेवन करें। धन्यवाद।